शाहपुरा विधानसभा में लगाए गए विधायक प्रवासी गोरखपुर सहजनवा उत्तर प्रदेश के विधायक प्रदीप शुक्ला ने मंगलवार दिन का शुभारंभ सबसे पहले सामोद वीर हनुमान जी के पहुंचकर धोख लगाकर किया। इस अवसर पर पुजारी ने विधायक शुक्ला सहित अन्य अतिथियों का स्वागत किया और प्रसादी वितरित की। भाजपा मीडिया प्रभारी जयपुर जिला देहात उत्तर एवं विधानसभा संयोजक सुभाष जोशी ने बताया कि उसके उपरांत धानोता गाँव में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं व महिलाओं के साथ बैठक की। बैठक में भाजयुमो के पूर्व प्रदेश मंत्री देवायुष सिंह विशिष्ट अतिथि थे। इस मौके पर विचार व्यक्त करते हुए विधायक प्रवासी शुक्ला ने कहा कि बालिका व महिला की सुरक्षा व विकास केवल भाजपा सरकार में ही संभव है। भाजपा सरकार महिला सुरक्षा को लेकर कटिबद्ध है। बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने वाली सरकार है। वहीं कांग्रेस राज में महिला अत्याचार, अन्याय, उत्पीड़न, शोषण, बलात्कार जैसी घटनाएँ प्रदेश में रोज घट रही है, जिसे आने वाले वक्त पर अब प्रदेश की आधी आबादी महिलाएँ बर्दाश्त नहीं करेगी और कांग्रेस राज को उखाड़ फेंकेगी। भाजयुमो के पूर्व प्रदेश मंत्री देवायुष सिंह ने कहा कि पूर्व विधानसभा उपाध्यक्ष राव राजेंद्र सिंह के नेतृत्व में शाहपुरा विधानसभा क्षेत्र में पंद्रह साल में ऐतिहासिक विकास कार्य हुए थे। वहीं क्षेत्र में अमन चैन व सद्भाव की भावना कायम थी। अब जनता फिर से राव राजेंद्र सिंह के पंद्रह साल के शासन को वापस याद करते हुए आगामी विधानसभा के चुनाव में शाहपुरा में कमल खिलाकर दम लेगी। प्रवासी विधायक अभियान के विधानसभा संयोजक गुड्डू सैनी ने भी विचार व्यक्त करते हुए संगठित रहकर पार्टी में काम करने की बात कही। संयोजक कल्याण गुर्जर ने भाजपा की तरफ से चलाई जा रहे मिस्ड कॉल आठ अरब चौदह करोड़ दो लाख दो सौ पर सदस्यता अभियान से जुड़ने की जानकारी दी। उन्होंने मौजूद पचास महिलाओं को ऑनलाइन सदस्यता दिलवाई। भाजपा एससी मोर्चा के जिला अध्यक्ष एडवोकेट भगवान सहाय बेनीवाल ने कांग्रेस राज में हो रहे दलितों पर उत्पीड़न से बचने के लिए आगामी चुनाव में भाजपा चुनने की अपील की। इस मौके पर शाहपुरा विधानसभा के वरिष्ठ भाजपा नेता चौथल सामरोता, विस्तारक राहुल सैनी, सुनील बिहाजर, अमरसर भाजपा मंडल अध्यक्ष बाबूलाल कुमावत, पूर्व मंडल अध्यक्ष छाजूराम सैनी, मनोहरपुर मंडल के पूर्व अध्यक्ष गिरधारी लाल मीना सहित कई कार्यकर्ताओं पदाधिकारी मौजूद।